हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICC ARABIAN T20 LEAGUE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Emirates NBD CKT club versus Mid East Metals के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर C B F S T ten के वीडियोज़ मिलेंगे। साथ ही में यहाँ से कल से बंगाल वुमन टी ट्वेंटी शुरू हो रहा है और उसके सारे मैचेस के वीडियोज़ आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को दस बजकर तीस मिनट पर आईसीसी एकेडमी दुबई यूएई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट ऐसे बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, देखो अच्छे रन बनते हैं। इवन इसी ग्राउंड के ऊपर two eighty eight, two seventy seven जो है दो बड़े स्कोर इसी टूर्नामेंट के अंदर बने हैं, तो बड़े स्कोर भी होते हैं, 150 के प्लस आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो इक्वली आंकड़े, तो टॉस इतना कुछ खास ज़्यादा मायने रखेगा नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम ईसीसी की, जिनकी परफॉर्मेंस इतना कुछ खास रहा नहीं। अभी तक पाँच मैच खेली, जहाँ से सिर्फ एक मैच जीती है, चार मैच वो हार के आ रही है। ओपनिंग में कौन है यहाँ पर? मोहम्मद शाहिर यूसुफ और यहाँ से सोहेल अनवर भट्ट दोनों ओपनिंग करवाए। इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो यहाँ से शाहिर ने शुरुआत अच्छी की थी, 89 रन किए थे पहली मैच के अंदर, तो आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। ओवरऑल करीबन 42 मैच के अंदर करीबन 45 के एवरेज से चौदह सौ तिरसठ रन है और पहले शुरुआत अच्छी की, इसके बाद अभी तक इतना कुछ खास परफॉर्मेंस आया नहीं है, थोड़े से रिस्की रहेंगे अभी लेके जाना। बाकी सोहेल अनवर भट्ट अच्छे प्लेयर हैं, लास्ट मैच के अंदर 35 रन की एक अच्छी पारी खेली। ओवरऑल 18 मैच के अंदर करीबन उनतीस की वजह से 340 रन है। इस प्लेयर के ऊपर आप लोग भरोसा कर सकते हो। इवन लास्ट मैच के अंदर हमारे पंट प्लेयर थे, एक बार फिर से हम लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। Hammad Ahmad Khan as a player importance रहेंगे। वैसे इनका नाम आपको दिखेगा बॉलिंग सेक्शन से, लेकिन ज़्यादातर गेंदबाजी करवाई नहीं उन्होंने अभी तक। इक्कीस में एक सौ इक्कीस मैच के अंदर सिर्फ 56 विकेट है। विकेट टेकिंग कैपेसिटी भी इतनी कुछ खास है नहीं। हालांकि इस टूर्नामेंट के अंदर इन्होंने एक सेंचुरी और एक हाफ सेंचुरी जरूर लगाई है, तो बैटिंग से आपको तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। करीबन बयालीस की एवरेज है, 121 मैच के अंदर सड़तीस अड़तीस रन है, तीन हज़ार सात सौ अड़तीस रन है। तो बैटिंग से हम लोग इनके ऊपर पूरा भरोसा कर सकते हैं। इस भाई साहब के ऊपर नजर रखिएगा, चरुका रविन बहुत ही ज़बरदस्त आला ऑलराउंडर है। शुरुआत आप देख सकते हो 52 रन के साथ यहाँ पर तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट निकाली थी। दूसरे मैच के अंदर भी एक विकेट निकाली। लास्ट पिछली दो जो आखिरी मैच खेली वहाँ पर वो विकेट लेस रहे, लेकिन ये बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज दे सकते हैं। पंद्रह मैच के अंदर दस विकेट है और करीबन इकतीस के एवरेज से चार सौ उनसठ रन किए हुए। तो बैटिंग से आपको तगड़ा परफॉर्मेंस हर एक मैच के अंदर दे सकता है। तो ऐसे चरुका रवीन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बाकी बात करें ऐसे अनुराग निषाद, जो कि लास्ट मैच के अंदर पहली बार खेले और लास्ट मैच के अंदर मैंने उनको पंट प्लेयर के रूप में लिया भी था, जहाँ पर उन्होंने बीस रन भी किए। हालांकि चार ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेटलेस रहे, ओवरऑल जबरदस्त प्लेयर है। इक्कीस मैच के अंदर इकतीस विकेट है, करीबन तैंतीस की वजह से छः सौ सत्रह रन है। तो ये भाई सब भी यहाँ से बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज दे सकते हैं। तो ये पंट प्लेयर है और इनको जरूर लेके जाना है। लहिरू मालवट्टा शुरुआत में कुछ बैटिंग से अच्छे परफॉर्मेंस जरूर दिए, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट्स भी निकाली, तो अभी हम लोग इनको जरूर लेके जाएंगे। इवन ये शायद यहाँ से आपको बैटिंग सेक्शन से दिख जाएगा, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी Mohammad Asad Ali Raza very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। दो मैच के लिए अभी तक, जहाँ पर पहली मैच के अंदर सड़तीस रन के साथ एक विकेट निकाली, दूसरी मैच की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर बीस रन के साथ एक विकेट निकाली। मोहम्मद यासिर की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाली। तो ये भाई साहब भी ऐसे पूरी ओवर्स करवाएंगे हर एक मैच के अंदर। ओवरऑल पच्चीस मैच के अंदर इकतीस विकेट निकाले, या अस्सी ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक सौ सत्तावन रन किए हुए। तो सॉरी <laughs> एक सौ अस्सी ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए इकतीस विकेट निकाली और एक सौ सत्तावन रन बैटिंग से। बैटिंग से कोई खास उम्मीद मत करिएगा, लेकिन आपको बॉलिंग से हर एक मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस जरूर दे सकता है, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी अखलाक हैदर की बात करो तो इन्होंने दो बड़े परफॉर्मेंस जरूर दिए यहाँ पर, एक बार दो विकेट निकाली, एक बार पाँच विकेट निकाली। लास्ट मैच की बात करो तो एक विकेट निकाली। ओवरऑल बात करो तो ऐसे इनके भी बैटिंग से अच्छे आंकड़े, लेकिन बैटिंग से कोई खास उम्मीद करिएगा मैं। हालांकि एक चीज़ हो सकता है, इनको बैटिंग से ऊपर प्रमोट किया जा सकता है और ऐसा पिछली टूर्नामेंट के अंदर हुआ भी है, तो आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी अनुराधा एकानाया की बात करें तो ये ओके ओके रहेंगे। यहाँ से वैभव सिंह को एज अ डिफरेंशियल वे में ट्राई कर सकते हो। इनकी भी शुरुआत काफ़ी अच्छी रही थी, सत्रह रन के साथ चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट निकाली थी। ओवरऑल ग्यारह मैच के अंदर बारह विकेट है, भरोसा एक टाइम पे कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे मोहम्मद यासिर और ऐसे अखलाक हैदर दोनों स्टार्ट करेंगे। डेथ ओवर्स में ऐसे मोहम्मद यासिर के साथ अखलाक हैदर डेथ में आएंगे। तो ये दोनों यहाँ से बैटिंग से यहाँ से स्टार्टिंग में और डेथ में दोनों में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बाकी बात करें ऐसे मिडिश मेटल्स की, जो कि पाँच मैच खेली, जहाँ से तीन मैच हारी है, दो मैच जीती है। ओपनिंग में कौन है? ऐसे फैजान अवान और ऐसे तेहरान खान दोनों ओपनिंग करवाए। आ, देखो तेहरान खान रेगुलर बेसिस पर ओपनिंग करवाएंगे नहीं, क्योंकि वो ज़्यादातर बैटिंग से नीचे ही आते हैं। फैजान अवान रेगुलर बेसिस पर ऊपर आ सकता है। हालांकि बैटिंग से इनके काफ़ी अच्छे आंकड़े, करीबन उनचास की एवरेज से नब्बे मैच के अंदर दो हज़ार छः सौ तिरपन रन किए हुए, चौपन विकेट निकाले हुए हैं। लास्ट मैच के अंदर पहली बार ओवर्स करवाई, इससे पहले उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई। और बैटिंग की बात करूँ तो अभी तक का हाईएस्ट स्कोर उनका अट्ठाईस रन का है, तो इनको थोड़ा सा रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा। हालांकि बैटिंग सेक्शन से एक अच्छी चॉइस है, वैसे तो कोई खास ऑप्शन भी है नहीं, तो आप लोग इनको ट्राई भी कर सकते हो। बाकी तेहरान खान मेरे लिए यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। तो लास्ट मैच के अंदर भी मेरे वाइस कैप्टन थे, जहाँ पर उन्होंने तीन विकेट निकाली। एक बार फिर से भी आज की मैच के लिए मैं इनको शायद यहाँ पर कैप्टन भी कर सकता हूँ। इरफान अशरफ की बात करूँ तो रेगुलर बेसिस पर ठीक ठाक स्कोर करवा रहे हैं, कंसिस्टेंसी से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, ओवरऑल भी काफ़ी अच्छे आंकड़े हैं। I think यहाँ से इनको ट्राई कर सकते हो।
मंदन सिद्दीकी इन, इस टूर्नामेंट के अंदर चले नहीं, लेकिन दो मैच के अंदर अच्छे परफॉर्मेंस जरूर दिए। I think ये ना अच्छा ऑलराउंडर देखो यहाँ से इससे पहले एक टूर्नामेंट के अंदर आप देख सकते हो तो इस लेवल का परफॉर्मेंस कभी भी दे सकता है, तो बैटिंग से भी अच्छा एडवांटेज दे सकता है। शायद मैं यहाँ से मंदन सिद्दीकी के साथ जा सकता हूँ, इनका नाम आपको ऑलराउंडर सेक्शन में दिखेगा। I think मैं यहाँ से इनके साथ जा सकता हूँ। अली अनवर इस टूर्नामेंट के अंदर बिल्कुल नहीं चले, लेकिन प्लेयर ज़बरदस्त है, काफ़ी बड़ा नाम है और ये भाई साहब उस लेवल की बैटिंग करवा सकते हैं कि कभी भी यहाँ से सत्तर अस्सी रन भी बना के दे सकते हैं। इवन यहाँ पर बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग से ऐसे कभी भी तीन से चार विकेट निकाल सकते हैं। ये टूर्नामेंट जब शुरू हुई ना यहाँ पर ये अरेबियन टी ट्वेंटी, इससे पहले एक टूर्नामेंट खेल रहे थे, हालांकि वो ड्रीम इलेवन में ऐड हुई नहीं थी, लेकिन वहाँ पर इन्होंने ना सेंचुरी की हुई थी टी ट्वेंटी के अंदर। तो इस लेवल का परफॉर्मेंस ये भाई साहब कभी भी दे सकते हैं। तो ये पंट प्लेयर बना बनेगा आपके लिए, जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो। नोमान पहले थोड़े से ऊपर से खेलते थे, लास्ट मैच के अंदर काफ़ी नीचे खेले, लेकिन परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा किया है, तो डिफरेंस में एक अच्छी चॉइस बनेगी। बाकी Khurram Khwaja as a player के साथ सीधे कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगी। डिफॉल्ट कैप्टन है, सबके कैप्टन यहाँ पर आपको खुर्रम ख्वाजा मिलेंगे। मुस्तफ़ा अयूब पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, तो I think एक डिफरेंस में एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं आपके लिए, ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद कैसर की बात करूँ तो एक मैच के अंदर यहाँ पर इनको तीन विकेट मिला, बाकी दो मैच के अंदर विकेट लेस रहे, तो ये तो थोड़े से रिस्की रहेंगे। हजरत बिलाल को ट्राई कर सकते हो, पूरी ओवर्स करवा रहे हैं। बाकी अतीकुर की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर बैटिंग के लिए नहीं आई, बाकी बैटिंग ठीक ठाक करवाई है इस टूर्नामेंट के अंदर। विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, I think wicket keeping section से अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो यहाँ पर अतीकुर रहमान को आप लोग ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करो, स्टार्टिंग ओवर्स में यहाँ पर तेहरान खान और एम अयूब स्टार्ट करेंगे। डेथ ओवर्स में ऐसे हजरत बिलाल के साथ यहाँ पर लास्ट मैच के अंदर फैजान अवान ने डेथ में डाली थी। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा। आप लोग सीधे जाइए टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी दे सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें अगर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो ऐसे मोहम्मद शाहिर को ले रहा हूँ। आप लोग ऐसे अतीकुर को भी ले सकते हो, लेकिन अतीकुर लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से काफ़ी नीचे आए, इवन बैटिंग करने के लिए नहीं आए, इसके लिए मैंने ऐसे इनको ड्रॉप किया है। बाकी दोनों का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। हालांकि यहाँ से अतीकुर का परफॉर्मेंस अच्छा है, शाहिर से बेहतर है, लेकिन दोनों में से किसी एक को ही लूँगा मैं। यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से अखलाक हैदर, फैज़ान आवान, इनके साथ ऐसे मोहम्मद यासिर और यहाँ पर हमारी टीम के अंदर रहेंगे यहाँ पर मोहम्मद असद अली रजा। ये मेरे लिए पंट प्लेयर आज की मैच के लिए, तो मैं इनको लेके जा रहा हूँ। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में आप पर खुर्रम ख्वाजा, मंदन सिद्दीकी और ऐसे एल मालवट्टा। आप लोग मालवट्टा की जगह पर अली अनवर को ले सकते हो, दोनों में से किसी एक को आपको ट्राई करना है, लेकिन मालवट्टा ने अभी तक इस टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी अच्छा किया है। बॉलिंग सेक्शन में ऐसे तेहरान खान, हजरत बिलाल और यहाँ पर हम्माद अहमद खान हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो सी रवीन को हम लोग ट्राई कर सकते हैं, मलवट्टा की जगह पर यहाँ से सी रवीन को ट्राई कर सकते हैं। टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे, अब मैंने इससे पहले बताया कि कैप्टन डिफॉल्ट है यहाँ पर खुर्रम ख्वाजा। वाइस कैप्टन के तौर पर मैंने यहाँ से ट्राई किया है तेहरान खान को, तेहरान खान हमारे वाइस कैप्टन रहेंगे। अदरवाइज अदर ऑप्शंस की बात करें तो हजरत बिलाल एक अच्छी चॉइस है, इनके ऊपर आप लोग भरोसा कर सकते हो।
कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। ऐसे हम्माद अहमद खान बेस्ट चॉइस है। इसी टूर्नामेंट के अंदर इन्होंने सेंचुरी और फिफ्टी भी प्लस का भी स्कोर किया हुआ है। तो आप इन दोनों प्लेयर में से किसी के ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। याद रहेगी जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।